फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि जो agecalculation है वो ज्योतिष में किस पर किस प्रकार की जाती है आयु गणना। अधिकतर लोगों के मन में जिज्ञासा होती है, सभी के मन में जिज्ञासा होती है ये जानने की कि मैं कितने साल जीऊँगा, और वो किसी न किसी रूप में ये प्रश्न पूछते रहते हैं ज्योतिष से, ताकि उनको अपनी उम्र पता लग जाए। लेकिन फ्रेंड्स, एक बात मैं बताऊं आपको, सजेस्ट करूँगी कि कुछ चीज़ें जो होती हैं जिनके बारे में ना जाना जाए वही अच्छा होता है। हर चीज़ जानना ज़रूरी नहीं होता, ना ही अच्छा होता है। कहते हैं ना, more knowledge more confusion, no knowledge no confusion. तो कुछ चीज़ों से अज्ञान रहना ही अच्छा होता है। फिर भी हम मोटे तौर पे जान लेते हैं कि किस तरह से आप एज कैलकुलेट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स एक बात और, कम से कम तीन से चार योग आपकी कुंडली में लगने चाहिए, तभी वो योग माना जाएगा। नहीं तो क्या होता है, एक भी योग लग जाता है, लोग परेशान हो जाते हैं और टेंशन में आ जाते हैं। तो ये टेंशन देने के लिए नहीं है, सिर्फ आपको नॉलेज देने के लिए है। अगर आप ज्योतिष सीख रहे हैं, ज्योतिष की नॉलेज लेना चाहते हैं तो वही देखें और ज़्यादा कुछ जानने की और देखने की कोशिश ना करें, सिर्फ देखें और सीखें कि किस तरह से आयु गणना की जाती है ज्योतिष में। वैदिक ज्योतिष में आयु गणना करने के कई तरीके हैं। पराशर ऋषि जी ने जो है आयु गणना की लगभग बयासी विधियाँ बताई हैं, और लेकिन लगन से ये पता लगाया जा सकता है आसानी से कि आपकी आयु पूर्णायु है, अल्पायु है या मध्यायु है। ज्योतिष में आयु गणना की दो विधियाँ होती है, एक तो योग विधि होती है, दूसरी होती है गणित विधि। गणित विधि जो होती है वो काफ़ी जो है जो एग्जैक्ट एज है वो बता देती है और सही सही बता देती है। इसमें सिर्फ हम मोटा मोटा अनुमान ही लगा सकते हैं। महर्षि पराशर रचित एक सूत्र से आयु निर्णय की स्थिति स्पष्ट होती है। बालारिष्ट योगारिष्ट मल्यम मध्यस्थ दीर्घकम दिव्यम चैवामितम चैवम सप्त साधु प्रकीर्तितम, यानी कि सात प्रकार की मृत्यु संसार में जानी जाती है। और लेकिन मृत्यु के विषय में ज्ञान होना अत्यंत दुर्लभ है, किंतु फिर भी बालारिष्ट, योगारिष्ट, अल्प, मध्य, दीर्घ, दिव्य और अमित ये सात प्रकार की मृत्यु संसार में जानी जाती है। इसमें जो बालारिष्ट होती है वो आठ वर्ष तक होती है, योगारिष्ट होती है बारह वर्ष तक, अल्प जो होती है वो थर्टी टू तक, मध्य जो होती है वो सिक्सटी फोर तक, दीर्घ जो होती है एक सौ बीस तक, दिव्य जो होती है वो साधु संत संन्यासी जो होते हैं जो योग वगैरह करके हज़ारों साल तक जिंदा रहते हैं, नॉर्मल मनुष्य के लिए नहीं होती है। और जो अमित मृत्यु होती है देवता और गंधर्वों के लिए होती है।
अब आप ये जानना चाहते हैं कि आपकी आयु कितनी होगी, तो इसमें हम सिर्फ मोटा मोटा बताएंगे, वो भी आप खुद अपनी एज कैलकुलेट करने की कोशिश मत कीजिएगा, सिर्फ सीखने की कोशिश कीजिएगा। आपकी आयु पूर्णायु है, अल्पायु है, मध्यायु, उसका पता कैसे लगाए, इसके लिए लगन स्थान को देखा जाता है सबसे पहले। पूर्णायु जो है हम यहाँ पे आजकल 120 वर्ष तक तो होना मुश्किल है, 100 मान लेते हैं। मध्यायु 64 वर्ष तक और अल्पायु 32 मानी गई है। इसमें हम लगन को देखते हैं, सूर्य को देखते हैं, चंद्र को देखते हैं और अष्टमेश को देखते हैं। ये हमको पता है कि जो हमने आपको जब बेसिक ऑफ एस्ट्रोलॉजी करवाया था उसमें बताया था कि कुंडली में बारह भाव होते हैं और जो प्रथम भाव होता है उसको लगन कहा जाता है। उससे हम व्यक्ति की शारीरिक रचना, उसका स्वभाव, गुण, प्रकृति और आयु का निर्णय ले सकते हैं। और वैदिक ज्योतिष में हमें पता है कि सूर्य को राजा कहा गया है। हमने बताया कि आपको लगन से, सूर्य से, चंद्र से और अष्टमेश से जो है आयु का निर्धारण किया जाता है। उसमें सूर्य जो है उसको राजा कहा गया, वह भी आयु का ग्रह माना जाता है। सूर्य के मित्र ग्रह चंद्र, मंगल, गुरु, समग्रह बुध, सूर्य के शत्रु ग्रह शुक्र, शनि, राहु, केतु। और लगन देख लेते हैं, इनके मित्र लगन है। सूर्य का अपना जो राशि है वो होती है सिंह राशि, और इसके जो मित्र राशियां हैं वो है कर्क, मेष, वृश्चिक, धनु, मीन। सम है मिथुन, कन्या, शत्रु है वृषभ, तुला, मकर, कुंभ। क्योंकि सिंह राशि सूर्य की स्वयं की राशि है, इसलिए इस राशि वाले अधिकतर दीर्घायु ही होते हैं। अब देख लेते हैं बाल बालारिष्ट। बालारिष्ट जो होती है आठ वर्ष तक की उम्र को कहते हैं। और इस अगर चंद्रमा जो है त्रिक हाउसेज में होता है और पाप ग्रहों से दृष्ट हो तो बालारिष्ट योग बनता है, या फिर बालक का जन्म यदि ग्रहण के समय होता है तब भी बालारिष्ट योग बनता है। अब देखेंगे अल्पायु योग। अल्पायु योग में जो है हम देखते हैं पहले जो लगन होता है, लगन जो है अगर जो लग्नेश है वो जो है चर राशि में है और जो अष्टमेश है वो अगर द्विस्वभाव राशि में है तो अल्पायु योग बनेगा। ठीक है, इसी तरह से अगर लगन का जो स्वामी है वो मालफिक्स यानी कि दुष्ट ग्रहों के साथ में है और त्रिक हाउस में है तो भी अल्पायु योग बनता है। अगर लगन का स्वामी और अष्टमेश नीच राशिगत हो, कम्बस्ट हो और उन पर कोई शुभ प्रभाव ना हो तो भी अल्पायु योग बनता है। लगन अगर आपका पाप कर्तारी में है और केंद्र में सिर्फ मैलेफिक्स हैं और लगन लॉर्ड वीक है तो भी अल्पायु योग बनता है। अगर आपका लगन और जो अष्टमेश है वो स्थिर राशि में है या फिर एक जो है वो चर राशि में है और दूसरा द्विस्वभाव राशि में है तो भी अल्पायु योग बनता है। शनि और चंद्रमा अगर स्थिर राशि में है या फिर एक जो है चर राशि में दूसरा द्विस्वभाव राशि में है तो भी अल्पायु योग बनता है। अगर जितने भी शुभ ग्रह हैं और जो लगन का स्वामी है अगर ओपी क्लोम में है यानी कि तीन छः आठ बारह में है तो भी अल्पायु योग बनता है। अब देखते हैं मध्यायु योग। मध्यायु योग के लिए हम लगन अगर हमने एक बात बताना है इसमें भूल गए अल्पायु योग में, अगर जो लगन का स्वामी है वो सूर्य का शत्रु है तो भी अल्पायु योग बनता है। और मध्यायु योग में अगर जो लगन का स्वामी है वो सूर्य के सम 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 है यानी कि सम प्रभाव रखता है तो भी वो न्यूट्रल है तो भी वो तो मध्यायु योग बनता है। अगर लगन का स्वामी और अष्टमेश में से एक तो स्थिर राशि में हो और दूसरा चर राशि में हो तो मध्यायु योग बनता है। अगर लगन का स्वामी और अष्टमेश द्विस्वभाव में है, राशि में है तो भी मध्यायु योग बनता है। अगर शनि और चंद्रमा द्विस्वभाव राशि में है तो भी मध्यायु योग बनता है। शनि जो है आयु कारक है, हमने बताया है, और अष्टम भाव का कारक भी होता है। चंद्रमा शनि में से एक जो है वो स्थिर राशि में हो, दूसरा चर राशि में हो तो भी मध्यायु योग बनता है। अगर सारे बेनिफिट्स जो हैं और लगन लॉर्ड जो है वो पणफर स्थान में हो, पणफर स्थान कौन से हो, होते हैं दो पाँच आठ ग्यारह, तो भी मध्यायु योग बनता है। अब देखते हैं दीर्घायु योग। अगर लगन का स्वामी जो है सूर्य का मित्र है तो दीर्घायु योग बनता है। अगर लगन का स्वामी और अष्टमेश चर राशि में है दोनों तो, तो भी दीर्घायु योग बनता है। अगर लगन का स्वामी और अष्टमेश इसमें से एक फिक्स साइन एक स्थिर राशि में हो, दूसरा द्विस्वभाव में हो तो भी दीर्घायु योग बनता है। इसी तरह से चंद्रमा और शनि को देखेंगे, अगर चंद्रमा शनि दोनों चर राशि में है तो दीर्घायु योग बनेगा। अगर चंद्रमा शनि में से एक जो है स्थिर राशि में है और दूसरा जो है वो द्विस्वभाव राशि में है तो भी जो है दीर्घायु योग बनेगा। इसी तरह से अगर लगन का स्वामी केंद्र में हो और उस पर उसके साथ तो शुभ ग्रह हो, जैसे जुपिटर है, शुक्र है, या फिर लगन का स्वामी केंद्र में हो, उस पर जुपिटर और जो शुक्र है उसका शुभ प्रभाव हो और दुष्प्रभाव ना हो किसी भी तरह का, तो भी दीर्घायु योग बनता है। और अगर लगन का लॉर्ड जो है बेनिफिक्स के साथ में केंद्र या त्रिकोण में होता है तो भी दीर्घायु योग बनता है। इस स्थिति में दुष्प्रभाव नहीं होना चाहिए भी किसी भी तरह का। तो ये हॉरोस्कोप है, ये बालारिष्ट का है हॉरोस्कोप। इसमें आप देख सकते हैं कि जो बृहस्पति है वो सिक्स्थ स्थान में है और जो सिक्स्थ लॉर्ड है वो सप्तम में है और चंद्र और चंद्रमा जो है वो यहाँ पे मंगल के प्रभाव में है। यहाँ पे जो है जो बृहस्पति है वो चंद्रमा की राशि में है, चंद्रमा जो है वो सूर्य की राशि में है, सूर्य जो है वो बृहस्पति की राशि में है। इस तरह से ये तीनों आपस में कनेक्ट हो जाते हैं। और यहाँ पे देखिए जो लगन लॉर्ड है वो शनि है, जो कि सूर्य का शत्रु है। तो इसमें इस तरह के कई योग हैं। अब देखिए यहाँ पे जो शुक्र होता है वो फीमेल के लिए यूज़ होता है और ये जो है वो अष्टमेश के साथ ट्वेल्थ हाउस में है। वैसे वीनस और मरकरी का योग अच्छा माना जाता है धन के लिए, धन संपत्ति के लिए, लेकिन अष्टमेश के साथ है और राहु की दृष्टि है। ये बालारिष्ट का केस है। दूसरा है ये हॉरोस्कोप, ये आप सभी लोग जानते होंगे, जानते हो तो मुझे नाम बताइएगा ये किसका हॉरोस्कोप है, कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिएगा, मैं नाम नहीं बताऊंगी। इसमें आप देखिएगा लगन का जो लॉर्ड है वो मंगल है और अष्टम का लॉर्ड है वो बुध है। तो मंगल है यहाँ पे वो मूवेबल साइन में है, यानी कि चर राशि में है, और जो बुध है वो द्विस्वभाव राशि में है। तो ये क्या हो गया, मध्यायु योग। इसके अलावा देखिए जो शनि है और चंद्रमा है ये दोनों स्थिर राशि में है, तो ये हो गया अल्पायु योग।
इसमें जो है और भी कई योग हैं, कम से कम तीन से चार योग मैंने बताया लगने चाहिए, उससे आप निर्धारित कर सकते हैं। धीरे धीरे आप जितना पढ़ेंगे, जितना सीखने की कोशिश करेंगे, जितना आप हॉरोस्कोप देखेंगे, उतना आपको समझ में आता जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये था ज्योतिष में किस तरह से आयु निर्धारण की जाती है, किस तरह से आपकी एज निकाली जाती है, आप कितना जिएंगे संसार में, कितने दिन रहेंगे, वो सब पता चलता है। और इसमें लगन है, जो सूर्य है, चंद्र है, अष्टम भाव है, अष्टमेश है, ये सभी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। शनि की महत्वपूर्ण भूमिका होती है एज निकालने में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। कोई सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सक, कर सकते हैं।